Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, DCB bank की ओर से दिसंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, हम लोग आ चुके हैं फाइनेंशियल रिजल्ट्स में, करोड़ में नंबर्स दिए गए। इनकम की बात करें 1167 करोड़ का है, जबकि पिछले क्वार्टर में 1099 करोड़ था। दिसंबर 21 क्वार्टर में 996 करोड़ का इनकम था। कंपनी का income quarter on quarter, year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रही है। एक्सपेंस की बात करें 973 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर 916 करोड़ था। दिसंबर 21 क्वार्टर में 797 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, खर्च हुआ था। तो कंपनी का एक्सपेंसेस इनकम के अकॉर्डिंग इस बार जो है ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा खर्च हुआ, जिसकी वजह से कंपनी के प्रॉफिट्स में गिरावट आई, जो कि यहाँ पे देख सकते हो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 194 करोड़ का पिछले क्वार्टर से तो तेजी है, बट पिछले साल से यहाँ पे डाउन देखने को मिला है। बट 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 गाइज यहाँ पे अगर देखिए तो इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि ये एक बैंक सेक्टर है गाइज, तो बैंक सेक्टर में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है प्रोविजंस, जो कि एक तरह का मतलब कह सकते हैं टैक्स टाइप का ही होता है, जो कि कंपनी को पे करने पड़ते हैं या फिर कंपनी को ऐड किया जाता है। तो इसके वजह से देखिएगा तो यहाँ पे पिछले साल जो है 97 करोड़ के आसपास का पे करना पड़ा था, जिसके वजह से कंपनी के प्रॉफिट में बहुत बड़ी गिरावट आई थी। लेकिन इस बार मात्र 40 करोड़ का ही पे करना पड़ा, जिसकी वजह से प्रॉफिट में तेजी आई। तो यहाँ पे प्रॉफिट जो इसमें निकल के आया है 113 करोड़ का प्रॉफिट है। पिछले क्वार्टर में 112 करोड़ था, दिसंबर 21 क्वार्टर में 75 करोड़ का प्रॉफिट था। तो प्रॉफिट देखिएगा तो क्वार्टर क्वार्टर थोड़ा सा माइनर सा ग्रोथ, उतना अच्छा ग्रोथ नहीं कर पाई, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिल रहा है। जबकि प्रॉफिट में गिरावट आई, एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण ऑपरेटिंग प्रॉफिट में गिरावट आई थी, बट प्रॉफिट बहुत ही शानदार देखने को मिल रही है। अगर हम लोग बात करेंगे इसका ईपीएस का तो 3.66 रुपीज़ का है, पिछले क्वार्टर और पिछले साल के कंपेयर में बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिला है। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी की जो फिनेंशियल रिजल्ट है बहुत ही शानदार इस बार कंपनी ने रिजल्ट पेश किया, बहुत ही अच्छी रिजल्ट इस बार देखने को मिल रहा है। गाइज ये एक बैंक सेक्टर में, जैसे मैंने कहा कि बैंक सेक्टर, तो इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके एनपीए। तो इसका एनपीए अगर देखिएगा तो ग्रॉस एनपीए परसेंटेज अगर देखें 3.62% का है, जो कि पिछले क्वार्टर में 3.89% था और दिसंबर 21 क्वार्टर 4.78% का था। कंपनी पर एनपीए तो बहुत है, बहुत ज़्यादा एनपीए है, लेकिन फिर भी गाइस कंपनी यहाँ पे एनपीए को लगातार डिक्रीज कर रही है, जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है कंपनी के फंडामेंटल्स की ओर, कि कंपनी अपने आ, जो एनपीएज है उसको लगातार डिक्रीज कर रही है। अगर हम सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करेंगे तो कंपनी का जो रेवेन्यू है ट्रेजरी ऑपरेशंस, कॉर्पोरेट या wholesale banking, retail banking, other banking operations, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट करता है, जो कि अच्छी रेवेन्यू जनरेट करती हुई नजर आई। तो ओवरऑल कंपनी ने यहाँ पे अच्छी रिजल्ट पेश किया है। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.